नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्न सेन भारती। आज हम बात करेंगे बस में बढ़े हुए किराए के बारे में। बिहार में बस का सफर करना अब और भी महंगा हो गया है। बता दें कि बिहार राजपथ परिवहन निगम ने बताया कि किराए में 18 से 20 फीसदी तक की बढ़ोतरी कर दी है। लोग महंगाई की मार तो पहले से ही झेल रहे थे। यह खबर सामने आने के बाद एक बार फिर से लोगों के चेहरे पर निराशा हाथ लगी है। बस किराए में किए गए बढ़ोतरी को इसकी वजह हाल ही में डीजल और पेट्रोल की कीमतों में आई उछाल को बताया जा रहा है। इसी स्थिति में यदि आप अगर घर से बाहर निकल रहे हैं और बस का सफ़र करना चाहते हैं तो अपने पैकेट पर ये नज़र ज़रूर डाल लें कि आपकी जेब में कितने पैसे हैं, क्योंकि अगर आप बस पे चले जाएंगे तो उस समय अगर पैसे में कमी आएगी तो आपको बस कंडक्टर से छिक-छिक खिचखिच की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। इसलिए जान लीजिए कि बस का किराया कितना महंगा हुआ है। बढ़े हुए बस किराए की बात करें तो मुजफ्फरपुर और पटना रूट की बात करें तो यहाँ के लिए अब जो है यात्रियों को एक सौ सोलह रुपये का भुगतान करना पड़ेगा। इससे पहले इतनी दूरी के लिए यानी कि पटना से मुजफ्फरपुर का सफ़र करने के लिए ही आपको नब्बे रुपये देने पड़ते थे, लेकिन अब जो है वो बढ़कर एक सौ सोलह रुपये हो गए हैं। एसी बस का किराया भी इसी अनुपात में बढ़ाया गया है। यदि आप बेतिया से पटना आ रहे हैं तो आपको जो है तीन सौ पचास रुपये किराया देना होगा। पहले यह किराया जो था दो सौ संतानवे रुपये का था। वहीं अगर हम डिलक्स बस की बात करें तो डिलक्स बस के भाड़े की बात करें तो इसके लिए जो है दो सौ संतावन रुपये की जगह अब जो है तीन सौ एक रुपये किराए देने होंगे। यही हाल अन्य रूटों पर भी है। बता दें कि बस के बढ़े हुए किराए से रोज़ आने जाने वालों को परेशानी होगी, साथ ही साथ इसका असर रोजगार पर भी साफ-साफ देखने को मिलेगा। वहीं बस के बढ़े हुए किराए की बात कर ले तो पटना से नवादा जाने वाले यात्रियों को एक सौ बारह रुपये के बदले अब जो है उन्हें एक सौ पैंसठ रुपये देने होंगे। पटना से मुजफ्फरपुर हमने पहले ही बताया एक सौ सोलह रुपये देने होंगे। यह पहले जो उसका किराया था वो था नब्बे रुपये। पटना से बेतिया का एसी बस का किराया तीन सौ पचास रुपये है, जो कि दो सौ संतानवे रुपये इससे पहले भी था। वहीं अगर हम और भी रूटों का जिक्र कर ले तो पटना औरंगाबाद का जो नया किराया है वो दो सौ बाईस रुपये है। पुराना किराया इसका था एक सौ चौरानवे रुपये। पटना समस्तीपुर डिलक्स का जो नया किराया है वह एक सौ पचपन रुपये है, जबकि इसका पुराना किराया जो था एक सौ पैंतालीस रुपये था। पटना छपरा का जो नया किराया है वो है एक सौ सोलह रुपये, पुराना किराया जो था वो था नब्बे रुपये। पटना बक्सर का जो नया किराया है वो है एक सौ तिरानवे रुपये, पुराना किराया जो है एक सौ संतावन रुपये है। पटना वाल्मीकि नगर एसी बस का जो है नया किराया चार सौ इक्यावन रुपया है, पुराना किराया जो था तीन सौ छिहत्तर रुपये था। पटना राजगीर एसी बस का जो नया किराया है वो है एक सौ तिरानवे रुपये, पुराना किराया जो था वो था एक सौ अंठावन रुपये। पटना दरभंगा का जो नया किराया है यानी पटना से अगर आप दरभंगा जाते हैं तो इसका जो नया किराया है वो है एक सौ तिरानवे रुपये और इसका जो पुराना किराया था वो था एक सौ छत्तीस रुपये। आपको बता दें कि पिछले लॉकडाउन के बाद किराए में बढ़ोतरी की गई थी। लॉकडाउन के दौरान सरकार ने जो कहा था कि सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें, इस दौरान जो है बसों में यात्रियों की संख्या कम हो गई थी। उसके बाद बस मालिकों ने जो है यात्रियों का किराया बढ़ाया था क्योंकि उनका डीजल का खर्च जो है उतना ही लगता था और यात्रियों की संख्या कम हो गई थी। लेकिन उसके बाद जब लॉकडाउन खत्म हुआ, परिचालन फिर से सुचारू रूप से चलने लगा, लेकिन बस मालिकों ने अपना किराया उसी हिसाब से रखा। उसके बाद यात्रियों और कंडक्टर के बीच में लंबी झड़प चली, कई तरह की घटनाएं जो है मीडिया की सुर्खियां बनी और थानों में रपट भी दर्ज हुआ। उसके बाद बिहार सरकार ने सुध ली और उन्होंने यह माना कि इसमें बढ़ोतरी की ज़रूरत है। पिछले दिनों उन्होंने आम लोगों से भी पोर्टल पे इसकी मांग की थी कि आप भी बताएं कि इसमें जो है बढ़ोतरी किस दर से की जाए। अब जो है यह स्थिति साफ हो गई है। परिवहन विभाग की तरफ से यह बताया गया है कि बसों में किराया जो है 20% तक की, 15 से 20% तक की बढ़ोतरी की गई है। तो ऐसे में जो है अब नए किराए जो है वो सामने आ गए हैं। इससे यह साफ हो गया कि अगर आप अगर आप लंबी दूरी का सफ़र कर रहे हैं तो आप अपने पैकेट पर एक बार ज़रूर ध्यान दें, क्योंकि बस का किराया बढ़ गया है। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।